Hello students, welcome in my video. आज की इस वीडियो में मैं आपको कराने वाली हूँ D A V class eight Naitik Shiksha पाठ छः के सभी प्रश्न उत्तर। पाठ छः हमारा है संस्कृत भाषा। इस वीडियो में हम इसके सारे प्रश्न उत्तर करेंगे और इससे पहले के पाठ के प्रश्न उत्तर मैं करवा चुकी हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दिया हुआ है और भी कई सब्जेक्ट के लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं उनको। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और आगे आने वाली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्रश्न एक, संस्कृत साहित्य किस भाषा में लिखा गया है? उत्तर, संस्कृत साहित्य संस्कृत भाषा में लिखा गया है। प्रश्न दो, संसार की समस्त परिष्कृत भाषाओं में कौन सी भाषा प्राचीनतम है, यानी कि सबसे पुरानी है? तो उसका उत्तर है संसार की समस्त परिष्कृत भाषाओं में संस्कृत भाषा प्राचीनतम है। प्रश्न तीन, संस्कृत का मौलिक अर्थ क्या है? इसका उत्तर, संस्कृत का मौलिक अर्थ है संस्कार की गई भाषा। अगला प्रश्न चार, संस्कृत भाषा और भारतवासियों का माता और पुत्र का संबंध किस प्रकार है? उत्तर, संस्कृत और भारतवासियों का माता और पुत्र का संबंध है। संस्कृत भाषा सारी भाषाओं से प्राचीन है, अतएव संस्कृत अन्य भाषाओं की जननी है। इस भाषा के समान मृदुलता, मधुरता और व्यापकता किसी भाषा में नहीं है। भारत की समस्त भाषाओं का स्रोत संस्कृत है। प्रश्न पाँच, संस्कृत साहित्य के किन्हीं दो ग्रंथों और लेखकों के नाम लिखिए। उत्तर, पहला ग्रंथ अर्थशास्त्र, जिसके लेखक कौटिल्य, दूसरा ग्रंथ रामायण, जिसके लेखक वाल्मीकि जी हैं। अगला प्रश्न छः, अर्थशास्त्र के लेखक का नाम लिखिए, तो उसके लेखक हैं कौटिल्य। अगला प्रश्न सात, गुरु गोविंद सिंह ने संस्कृत को क्या दिया है? उत्तर, गुरु गोविंद सिंह ने संस्कृत के उत्थान के लिए निःशुल्क पाठशालाएं खोली, अपने शिष्यों को संस्कृत पढ़ने के लिए काशी भेजा। उनका दसम ग्रंथ Hindi में है, परंतु उसे संस्कृत के ज्ञान के बिना अच्छी तरह समझ पाना असंभव है। प्रश्न आठ, हमें संस्कृत भाषा का अध्ययन क्यों करना चाहिए? उत्तर, अपनी भाषा के ज्ञान के बिना हम अपनी संस्कृति को नहीं समझ पाएंगे। इस भाषा में ज्ञान विज्ञान की बातें छिपी है। हमारा पूरा अध्यात्म भी संस्कृत में ही है। अतः इन सब का बोध प्राप्त करने के लिए संस्कृत का ज्ञान आवश्यक है। अगला प्रश्न नौ, संस्कृत किसकी भाषा है? तो उत्तर है संस्कृत पूरे विश्व की भाषा है। प्रश्न दस, क्या संस्कृत विश्व भाषा बन सकती है? कैसे? उत्तर है हाँ, क्योंकि शोध के आधार पर पाया गया है कि यह सभी भाषाओं में सबसे सरल, बोधगम्य एवं वैज्ञानिक भाषा है। तो आपका पाठ यहाँ पे समाप्त होता है। Thanks for watching.